गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, तो कैसे हैं आप लोग? आज मैं फिर से आप सभी को भूगोल पढ़ाने के लिए आया हूं। प्यारे बच्चों, भूगोल में हमारा चल रहा है भूगोल का चौथा अध्याय मानव विकास। ठीक है, पिछले क्लास में मैंने आप सभी को मानव विकास को काफ़ी अच्छे तरीके से समझा दिया था। ठीक है, यानी कि जो हमारा फोर्थ चैप्टर है मानव विकास, मानव विकास को काफ़ी अच्छे तरीके से समझा दिया था। इसलिए प्यारे बच्चों, आज की क्लास में हम लोग भूगोल का जो हमारा चौथा अध्याय है, इस चौथे अध्याय का प्रश्न उत्तर करेंगे। ठीक है प्यारे बच्चों, तो प्यारे बच्चों प्रश्न उत्तर करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि यदि आपने अभी तक हमारे पेड कोर्स को ज्वाइन नहीं कर रखा है तो आप अवश्य रूप से हमारे पेड कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। पूरे साल का पांचों विषय का मात्र आपको पंद्रह सौ रुपये आपको लग रहे हैं। ठीक है, जिसमें सभी विषय आपको चैप्टर वाइज पढ़ाए जाएंगे, chapter wise live classes, notes, question answer. Question answer में M V V I, V V I प्रश्नों को चिन्हित किया जाएगा। यदि आप हमारे बताए गए एम वी वी आई प्रश्न को ही अच्छे से कर लेते हैं तो निश्चित तौर पे 75% नंबर कम से कम आपको चले आएंगे। अक्टूबर के अंत में सिलेबस को समाप्त करने के बाद गैस क्वेश्चन दे करके रिवीजन भी आपको करवाए जाएंगे। यदि आप हमारे पेड कोर्स में जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है सत्तर इकसठ पचास पैंतालीस बावन। तो प्यारे बच्चों, हमारा जो पहला लघु प्रश्न निकल कर के आ रहा है, पहला लघु प्रश्न है मानव विकास से आप क्या समझते हैं? तो प्यारे बच्चों, मैंने आप सभी को मानव विकास को लेक्चर की क्लास में मैंने समझाया था। मैंने कहा था कि जब कोई व्यक्ति के जीवन में गुणात्मक परिवर्तन आता है, क्या आता है? गुणात्मक परिवर्तन। गुणात्मक परिवर्तन कहने का मतलब है उसकी शिक्षा में जब परिवर्तन आता है, उनके स्वास्थ्य उनके स्वास्थ्य में परिवर्तन आता है, रहन सहन की दशाएं में परिवर्तन आता है, ठीक है, तो उसे ही हम आपको मानव विकास कहते हैं। क्या कहते हैं? मानव विकास कहते हैं। ठीक है, तो काफ़ी अच्छे तरीके से लेक्चर की क्लास में मैंने मानव विकास को समझाया था। लेकिन यदि आपके एग्जाम में यह प्रश्न पूछता है मानव विकास से आप क्या समझते हैं, तो इसका जवाब आपको किस प्रकार से प्यारे बच्चों देना है, इसका किस प्रकार से उत्तर आपको लिखना है। उत्तर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है। ठीक है, जब किसी व्यक्ति के जीवन में गुणात्मक परिवर्तन हो तो उसे मानव विकास कहा जाता है। ठीक है प्यारे बच्चों, जब किसी व्यक्ति के जीवन में गुणात्मक परिवर्तन हो तो उसे मानव विकास कहा जाता है। गुणात्मक परिवर्तन का मतलब उसकी शिक्षा, स्वास्थ्य, रहने के स्तर में होने वाले परिवर्तन से है। ठीक है, तो यहाँ पर प्यारे बच्चों आपका जो पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न आपका समाप्त होता है। इसलिए अब हम आते हैं दूसरे प्रश्न पे। आपका जो प्यारे बच्चों दूसरा प्रश्न है, मानव विकास के तीन मूलभूत क्षेत्र कौन-कौन से हैं? ठीक है, मानव विकास के तीन मूलभूत क्षेत्र कौन-कौन से हैं? मैंने लेक्चर की क्लास में काफ़ी अच्छे तरीके से आप सभी को मानव विकास के मूलभूत क्षेत्र के बारे में आपको बताया था कि मानव विकास का जो मूलभूत क्षेत्र है, शिक्षा है, स्वास्थ्य है और संसाधन है। ठीक है, तो इसका उत्तर हम लोग कुछ इस प्रकार से लिखेंगे। मानव विकास के तीन आधारभूत क्षेत्र, देखिए आधारभूत क्षेत्र है या मूलभूत क्षेत्र है, बात आपका बराबर है, दोनों एक ही है। ठीक है, तो मानव विकास के तीन आधारभूत क्षेत्र हैं, यानी मूलभूत क्षेत्र, वो क्षेत्र है स्वास्थ्य, शिक्षा तथा संसाधन तक पहुंच। ठीक है, इन्हें मैं काफी अच्छे तरीके से लेक्चर की क्लास में समझाया था, तो यदि आप लेक्चर की क्लास नहीं अटेंड किए हैं तो आप अवश्य रूप से कर लीजिएगा। ठीक है ना। तीसरा प्यारे बच्चों प्रश्न आपका निकल करके आता है, मानव विकास के चार प्रमुख घटक या स्तंभ या तत्व के नाम लिखें। प्यारे बच्चों मानव विकास का चार प्रमुख, देखिए घटक पूछे या तत्व पूछे या आपको स्तंभ पूछे, बात बराबर है, तीनों में से कोई एक भी पूछता है तो आप समझ जाइए कि आपका यही क्वेश्चन है। ठीक है, मानव विकास के चार प्रमुख घटक, स्तंभ या तत्व के नाम लिखें। मैंने लेक्चर की क्लास में आपको बताया था कि मानव विकास का चार स्तंभ, पहला स्तंभ समता है यानी समानता है, दूसरा सतत पोषणीयता है, तीसरा उत्पादकता और चौथा सशक्तिकरण है। तो किस प्रकार से इसको हम लिखेंगे, आइए उत्तर में हम लोग देखते हैं। चौथा आपका प्रश्न है, तो तीसरा प्रश्न का उत्तर है, मानव विकास के चार प्रमुख घटक निम्नलिखित हैं। पहला है समता। ठीक है, हम उस स्थिति को क्षमता नहीं, सौ होगा यहाँ पे समता, हम उस स्थिति को समता कहेंगे जब संसाधनों की उपलब्धता में किसी भी प्रकार का भेदभाव ना हो। ठीक है, यानी किसी भी प्रकार का भेदभाव संसाधनों में ना हो, समानता का भाव रहे, अर्थात सभी लोगों को संसाधन उपलब्ध कराना है ताकि सभी लोगों को विकास करने में समान अवसर मिल सके। ठीक है, अब देखिए सभी नागरिक का प्यारे बच्चों विकास तभी हो पाएगा जब हम लोग समानता का भाव रखेंगे।
यदि हम समानता का भाव नहीं रखते हैं, भेदभाव कर देते हैं संसाधनों में, तो जिनके साथ भेदभाव किया जाएगा वे लोग तो संसाधन का उपयोग तो नहीं कर पाएंगे। तो जब वे लोग संसाधन का उपयोग कर ही नहीं पाएंगे तो क्या वे लोग विकास कर पाएंगे? तो जाहिर सी बात है प्यारे बच्चों, वे लोग विकास आपको नहीं है कर पाएंगे, ठीक है। दूसरा आपका पॉइंट हो जाता है सतत पोषणीयता। मैंने सतत पोषणीयता को भी काफ़ी अच्छे ढंग से बताया था। मैंने कहा था कि वर्तमान में प्यारे बच्चों जो भी हमारे पास साधन है, ठीक है, उस साधन को या उस साधन को इस प्रकार से प्रयोग करना है कि जिससे हमारे आने वाला पीढ़ी भी उसका प्रयोग कर सके। ये साधन सीमित होते हैं, जैसे पेट्रोल हो गया, कोयला हो गया। यदि हम आज हम पेट्रोल का, कोयला का अत्यधिक उपयोग कर लेते हैं, पेट्रोल कोयला समाप्त हो जाता है, तो आप ही बताइए कि हमारा क्या पीढ़ी उसका इस्तेमाल कर पाएगा, प्रयोग कर पाएगा? नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो सतत पोषणीयता के अंतर्गत हम लोग लिखेंगे, सतत पोषणीयता का अर्थ वर्तमान में उपलब्ध संसाधनों का इस पर्या इस प्रकार प्रयोग करना जिससे आने वाली पीढ़ी को भी वह संसाधन उपलब्ध हो सके। जैसे पेट्रोल हो गया, कोयला हो गया, इस प्रकार से, ठीक है। तीसरा आपका पॉइंट है उत्पादकता, ठीक है। यहां पर उत्पादकता का अर्थ लोगों को सक्षम बनाना है। क्या बनाना है? सक्षम। यदि हम लोगों को सक्षम बना देते हैं तो जाहिर सी बात है लोग अपना विकास कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर उत्पादकता का अर्थ लोगों को सक्षम बनाना है ताकि संसाधनों का प्रयोग अच्छे से किया जा सके और ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त किया जा सके, ठीक है प्यारे बच्चों। छठा आपका पॉइंट है सशक्तिकरण। डैश दे करके लिखना है। सशक्तिकरण का मतलब पिछड़े हुए लोगों को समर्थ बनाना, ठीक है, पिछड़े हुए लोगों को समर्थ बनाना ताकि वह भी अन्य लोगों की तरह संसाधनों का उपयोग कर सके, ठीक है। यानी सभी लोगों को जोड़ना, जो पिछड़ा हुआ है जोड़ करके समर्थ बना देना, जिससे वे लोग भी अपना क्या कर सके, तो प्यारे बच्चों विकास कर सके, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा तीसरा लघु प्रश्न समाप्त होता है। इसलिए अब हम आते हैं चौथे लघु प्रश्न पे। आपका चौथा लघु प्रश्न है, वृद्धि और विकास में अंतर स्पष्ट करें। प्यारे बच्चों, मैंने वृद्धि और विकास को काफ़ी अच्छे तरीके से आप सभी को समझाया था, ठीक है। इसलिए आपको उत्तर कुछ इस प्रकार से लिखना है।
वृद्धि और विकास में निम्नलिखित अंतर है, ठीक है। एक साइड में विकास कर दिया, एक साइड में वृद्धि कर दिया, ठीक है प्यारे बच्चों, पॉइंट बाय पॉइंट कर दिया। आप, आप इस प्रकार भी लिखिएगा तो काफ़ी अच्छे अंक आपको प्राप्त हो जाएंगे। या कभी-कभी सीधे पूछेगा वृद्धि से आप क्या समझते हैं, विकास से आप क्या समझते हैं, तो इस प्रकार का पॉइंट लिख देते हैं तो काफ़ी अच्छे अंक आपको प्राप्त हो जाएंगे। पहला विकास, ठीक है, गुणात्मक परिवर्तन को विकास कहा जाता है, मैंने आपको बताया था। विकल्पों में वृद्धि होना, वर्तमान स्थिति में परिवर्तन होना ही विकास है, ठीक है। विकास धनात्मक होता है, मैंने आपको ये भी बताया कि जब भी विकास होगा तो इसका मतलब है कि वो धनात्मक होगा। वृद्धि में जब तक धनात्मक नहीं होगा तब तक विकास ही नहीं होगा, इसलिए जो विकास होता है प्यारे बच्चों वह आपको धनात्मक आपको हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, उदाहरण के लिए अगर आपकी आय बीस हजार से बढ़कर तीस हजार हो जाती है, यानी जो सैलरी है बीस हजार से बढ़ के तीस हजार हो जाती है, यानी दस हजार एक्स्ट्रा आपका सैलरी बढ़ गया, तो इस स्थिति को हम विकास तब तक नहीं कहेंगे जब तक कि इस बढ़ी हुई आय की वजह से अपने जीवन अपने जीवन जीने की स्तर जैसे स्वास्थ्य, शिक्षा और गुणों में वृद्धि ना हो जाए। यानी कि भले अब इस संख्या के बढ़ने से दरमाहा बीस हजार से बढ़ के तीस हजार हो गया तो ये तो वृद्धि हो गया, लेकिन जरूरी नहीं कि हर वृद्धि क्या हो तो विकास को अंकित करे। एग्जाम्पल के लिए आपका जो सैलरी है बीस हजार से बढ़कर के तीस हजार बेशक हो गया है, लेकिन आप इन बढ़े हुए सैलरी से आप अपना स्वास्थ्य को नहीं सुधार पाते हैं, अपने घर का शिक्षा को नहीं सुधार पाते हैं, रहन सहन की दशाओं को सुधार नहीं पाते हैं, ठीक है, अपना जीवन स्टैंडर्ड को पहले के भी तुलना में मेंटेन नहीं कर पाते हैं, तो इसका मतलब है कि आप में विकास नहीं हुआ, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है वृद्धि। तो जाहिर सी बात है विकास गुणात्मक है तो वृद्धि मात्रात्मक है, जब मात्रात्मक होगी तो वृद्धि को मापी जा सकती है, ठीक है। तो वृद्धि मात्रात्मक होती है, वृद्धि को मापा जा सकता है। वृद्धि धनात्मक और ऋणात्मक दोनों हो सकता है, ठीक है प्यारे बच्चों। वृद्धि जो होता है वह धनात्मक और ऋणात्मक दोनों हो सकता है, जबकि जो हमारा विकास था वह सिर्फ और सिर्फ आपको गुणात्मक ही, सॉरी धनात्मक ही होता है। विकास ऋणात्मक नहीं होता है, जबकि वृद्धि धनात्मक और ऋणात्मक दोनों होता है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, जनसंख्या में होने वाले परिवर्तन को ही वृद्धि कहा जाता है, सॉरी संख्या में परिवर्तन होने वाले को ही वृद्धि कहा जाता है। अब जैसे मान के चलिए दो से बढ़ के पाँच हो गया तो ये भी वृद्धि है, वो अलग बात है कि धनात्मक वृद्धि है। अब पाँच से घट के तीन हो गया, ये भी वृद्धि है, वो अलग बात है कि ऋणात्मक वृद्धि है, ठीक है।
तो इसलिए प्यारे बच्चों, जो आपका वृद्धि है वो धनात्मक और आपका ऋणात्मक दोनों होता है, ठीक है। तीसरा आपका पॉइंट है, उदाहरण के लिए अगर आपकी आय बीस हजार से बढ़ के तीस हजार हो जाती है तो इसे हम वृद्धि कहेंगे। क्या कहेंगे? वृद्धि। भले ही इससे आपके रहने की स्थिति, शिक्षा, स्वास्थ्य या अन्य गुणों में कोई परिवर्तन ना आए, ठीक है। पांचवा आपका पॉइंट है, सार्थक जीवन क्या है, ठीक है प्यारे बच्चों, सार्थक जीवन क्या है, तो उत्तर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है। ये पॉइंट बताना छूट गया था, हालांकि ये पॉइंट आपको पिछले अध्याय का ही है, ठीक है। तो देखिए सार्थक जीवन क्या, अब जो लोग जो अपना जीवन यापन जो करते हैं, ठीक है प्यारे, जो जो जीवन यापन करते हैं, अब 100 साल जीना ही जीवन नहीं है। सार्थक जीवन, जीवन का मतलब होता है बुढ़ारी तक जीना मतलब नहीं होता है। आपको एक लक्ष्य को लेकर के चलना है, उस लक्ष्य को पूरा करना है, समाज में सहयोगी बनना है, सबकी सहायता करना है, यानी जीवन जियो तो इस प्रकार जियो कि कोई लोग आपको याद रखें, तो वही तो वही तो हो जाता है सार्थक जीवन, ठीक है। तो देखिए उत्तर, सार्थक जीवन का अर्थ लंबे जीवन से नहीं है, यानी बुढ़ारी तक जो जीना उससे नहीं है, ठीक है। यह उद्देश्य पूर्ति के लिए होना चाहिए, यह उद्देश्य पूर्ति के लिए होना चाहिए, यानी कोई गोल होना चाहिए, ठीक है। इसका अर्थ यह है कि लोग स्वस्थ हों, उनमें अपनी क्षमता बढ़ाने की योग्यता हो, यानी आगे बढ़ने की योग्यता हो, समाज में सहयोगी बने तथा अपने उद्देश्य को पूरा करने के लिए स्वतंत्र हो, ठीक है। तो इस प्रकार का यदि आपने अचीवमेंट कर लिया है तो ऑटोमेटिक आप सार्थक जीवन जी रहे हैं। छठा आपका लघु प्रश्न है, मानव विकास सूचकांक से आप क्या समझते हैं? मैंने काफ़ी अच्छे तरीके से मैंने मानव विकास सूचकांक को बताया था, तो इसलिए उसका उत्तर कुछ इस प्रकार से आपको लिखना है। मानव के अस्तित्व के लिए अनिवार्य भोजन, वस्त्र और आवास तथा सुख तथा सुखदायक वस्तुओं को जुटाना ही मानव विकास है, ठीक है। आर्थिक विकास की माप एवं तुलना के उद्देश्य से संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के अंतर्गत जीवन गुणवत्ता सूचकांक की रचना की गई, जिसे मानव विकास सूचकांक का नाम आपको दिया गया। इसका प्रतिपादन भी कौन किया था, मैंने आपको बताया था, डॉक्टर महबूब उल हक ने 1990 में आपको किया था। इसका जो स्कोर होता है जीरो से लेकर के एक के बीच में होता है, मैंने आपको ये भी बताया था। मैंने ये भी बताया था कि जीरो से निकटतम वाले स्कोर काफ़ी आपका ऐसे देश माना जाता है जहां विकास नहीं होता है और एक संख्या के निकट वाले स्कोर को माना जाता है कि वे लोग काफ़ी ज़्यादा विकास कर चुके हैं, ठीक है। तो काफ़ी अच्छे तरीके से मैंने आपको बताया था, लेक्चर की क्लास में समझाया था, ठीक है। तो इसलिए प्यारे बच्चों अब हम आते हैं सातवें प्रश्न पे। आपका जो सातवां प्रश्न है, मानव विकास सूचकांक के आधार पर, ठीक है, मानव विकास सूचकांक के आधार पर देशों का वर्गीकरण किस प्रकार किया जाता है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों देखिए, मैंने ये टेबल भी आपको व्हाइट बोर्ड पर बना करके काफी अच्छे तरीके से समझाया था। समझाया था कि नहीं समझाया था? बहुत अच्छे से मैंने आपको समझाया था, ठीक है। तो प्यारे बच्चों इसका जो उत्तर है, उत्तर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है। अर्जित मानव विकास सूचकांक के आधार पर 2018 में विश्व के देशों को चार वर्गों में बांटा जाता है। कितने वर्ग में? तो प्यारे बच्चों चार वर्ग में। ये चार वर्ग अति उच्च, उच्च, मध्यम और निम्न है, ठीक है। एक तरफ है मानव मानव विकास का स्तर, क्या स्तर है, उच्च है कि अति उच्च है, मध्यम है कि निम्न है। एक तरफ है मानव विकास सूचकांक का स्कोर, मैंने ये भी आपको बताया था, और एक तरफ देशों की संख्या है और दूसरी तरफ कुछ देशों के नाम है। ये सारा सारा टेबल मैंने लिख करके ही कल तो आपको काफी अच्छे से समझाया था, ठीक है। तो देखिए, अति उच्च में वे देश आएंगे जिन देशों का जो स्कोर होता है वो जीरो दशमलव आठ जीरो जीरो से अधिक है। ऐसे देशों को अति उच्च वर्ग में रखा गया है। अभी तक ऐसे देशों की संख्या 59 है, जिनमें से एक देश है नॉर्वे, और नॉर्वे का अभी तक सबसे ज्यादा मानव विकास सूचकांक का स्कोर। यदि आपसे पूछा जाएगा कि बताओ विश्व में मानव विकास सूचकांक का स्कोर सबसे ज्यादा किस देश का है, तो उत्तर हो जाएगा नॉर्वे का, ठीक है। उच्च में वे देश आते हैं जिनका स्कोर जीरो से लेकर के सात जीरो एक से जीरो दशमलव सात नौ नौ के बीच आता है। ऐसे देशों की संख्या तिरपन है, जिसमें से एक पनामा है। मध्य में वे देश आते हैं जिनका मानव विकास सूचकांक का स्कोर जीरो दशमलव पाँच पाँच जीरो से जीरो दशमलव सात सात जीरो के बीच आता है। ऐसे देशों की संख्या उनचालीस है। कुछ देशों के नाम में जैसे आपको भारत आता है। मानव विकास का जो निम्न स्तर होता है, निम्न स्तर में जीरो दशमलव पाँच चार नौ से कम जिस देश का मानव विकास सूचकांक का स्कोर दिया जाता है वह देश निम्न स्तर में आपको आता है। ऐसे देशों की संख्या अड़तीस है और जिसमें से एक देश आपको हो गया सूडान, ठीक है।
तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर आपका लघु प्रश्न उत्तर आपका समाप्त होता है। अब हम बढ़ेंगे दीर्घ प्रश्न उत्तर पे, लेकिन दीर्घ प्रश्न उत्तर पे बढ़ने से पहले आपको मैं बताना चाहूँगा, बहुत सारे बच्चे हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। तो प्यारे बच्चों, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। और आपका जो भी ग्रुप है, व्हाट्सएप ग्रुप है या टेलीग्राम ग्रुप हो या फिर फेसबुक पर, हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिससे क्या होगा कि सभी बच्चे भली भांति पढ़ाई कर पाएंगे, अच्छे अंक प्राप्त कर पाएंगे, ठीक है। तो अवश्य रूप से हमारे वीडियो को आप लोग शेयर भी किया करें, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, आपका जो पहला प्रश्न आपका निकल करके आता है दीर्घ का, वह है मानव विकास शब्द से आपको क्या अभिप्राय है। तो प्यारे बच्चों, इस मानव विकास शब्द को डील कर देना है दीर्घ में। आपका यही कहानी होगा सारा का सारा, ठीक है, मानव विकास के बारे में, जिसपे स्वास्थ्य हो गया, शिक्षा हो, ये, ये स्वास्थ्य, शिक्षा, साधन, इसी पर काफ़ी ज़्यादा जोर आपको दिया जाएगा, ठीक है। तो इसका उत्तर हम लोग कुछ इस प्रकार से देख लेते हैं, ठीक है। मानव विकास स्वास्थ्य, भौतिक पर्यावरण से लेकर आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक स्वतंत्रता तक सभी प्रकार के मानव विकल्पों को शामिल करते हुए लोगों के विकल्पों में विस्तार और उनकी शिक्षा, स्वास्थ्य और सेवाओं तथा सशक्तिकरण के अवसरों में वृद्धि की प्रक्रिया, यानी इन सभी चीज में वृद्धि की प्रक्रिया। कौन सी चीज? शिक्षा है, स्वास्थ्य है, सेवा है, सशक्तिकरण है, ठीक है। विकास का अर्थ केवल धन व संपत्ति का विस्तार नहीं, बल्कि धन व संपत्ति द्वारा मानव का समग्र विकास, विकास है। मानव का समग्र विकास यानी मानव का पूरा का पूरा आपको विकास है। मानव विकास से मतलब यहाँ कह रहा है कि मानव विकास का मतलब यहाँ धन से नहीं है, किसी धन में मानव को अमीर कर दें तो ये विकास नहीं है। मानव विकास का यहाँ तात्पर्य है क्या था, धन से लेकर के शिक्षा हो गया, स्वास्थ्य हो गया। अब धन से समृद्ध है, स्वस्थ ही नहीं है तो भी आपको विकास नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार से स्वस्थ हो गया, शिक्षा हो गया, सब कुछ लेकर के, ठीक है। तो विकास तब तक नहीं हो सकता जब तक वर्तमान स्थितियां अनुकूल नहीं होती, ठीक है। आपको कहा जाता है कि विकास तब तक नहीं हो सकता जबकि वर्तमान स्थितियां अनुकूल नहीं हो, नहीं होती, यानी बीमार से आप जब तक स्वस्थ नहीं हो जाइएगा तब तक आप विकास नहीं करिएगा, ठीक है। विकास तब संभव है जब सकारात्मक वृद्धि होती है। कौन सा वृद्धि? तो प्यारे बच्चों सकारात्मक वृद्धि, ठीक है। जाहिर सी बात है सकारात्मक वृद्धि होगा तो विकास तो होगा ही होगा। विकास तभी होता है जब गुणात्मक में सकारात्मक परिवर्तन होता है, ये भी सही है।
उदाहरण के लिए यदि किसी नगर की जनसंख्या में वृद्धि एक लाख से बढ़कर किसी निश्चित समय में दो लाख हो जाती है, यानी किसी निश्चित समय मान के चलो पांच वर्ष में, ठीक है, एक लाख से जनसंख्या बढ़कर के दो लाख हो गई, लेकिन अब इसके बढ़ने से क्या इस नगर में विकास हुआ या ये गांव है एक लाख से जनसंख्या बढ़ के दो लाख हो गए इस गांव का पांच साल में, तो क्या गांव विकास किया? ये जरूरी नहीं है। यदि इसी गांव में जनसंख्या बढ़ गया, ठीक है, यदि पांच साल में फूस का घर से छतेल घर सबका बन गया, गल ये आपका कच्ची सड़क से पक्की सड़क बन गया, गांव में वाईफाई लग गया, फ्री में इंटरनेट, सब कोई लोग इंटरनेट चला रहा है, है कि नहीं? आप जाइएगा इस गांव में पांच साल बाद कहिएगा अरे तुरी के, पहले कहाँ फूस का घर, अब तो देखो सबका छत का घर बन गया, यहाँ तक कि सरकार वाईफाई लगा दिया। तो ये सभी देख करके हम क्या कहेंगे, गांव में विकास हुआ, ठीक है। तो विकास का मतलब ही होता है कि रहन सहन की दशा में परिवर्तन, ठीक है। तो उदाहरण के लिए यदि किसी नगर की जनसंख्या में वृद्धि एक लाख से बढ़ करके किसी निश्चित समय सीमा में दो लाख हो जाती है तो हम समझेंगे कि नगर में वृद्धि हो गई। क्या होगी? वृद्धि। यदि मकान तथा अन्य सुविधाएं वही है, यानी ज्यों का त्यों है, तो विकास नहीं मानी जाएगी। मानव विकास के उद्देश्य इस प्रकार है। जो प्यारे जो मानव विकास होता है उसका जो उद्देश्य है कुछ इस प्रकार है। पहला आपका उद्देश्य है राजनीतिक स्वतंत्रता, आत्मनिर्भरता और स्वाभिमान। यानी पहला उद्देश्य है कि राजनीतिक स्वतंत्र सभी व्यक्ति को कर देना है, ठीक है, आत्मनिर्भर बना देना है और स्वाभिमान बना देना है, ठीक है। दूसरा आपका पॉइंट आ जाता है विकास लोगों के हित व कल्याण के लिए किया जाता है, यानी जितने भी लोग हैं सभी के हित के लिए, सभी के कल्याण के लिए आपको किया जाता है। तीसरा आपका प्रश्न है विकास में सहभागिता होनी चाहिए, यानी सभी कोई, सभी का सहभागिता होना चाहिए, किसी एक के लिए नहीं होना चाहिए। चौथा पॉइंट है विकास के द्वारा लोगों को अपनी क्षमताओं को पूरा उपयोग करने का अवसर मिलता है, ठीक है, यानी लोगों को जो है, सभी लोगों को अपनी क्षमताओं का उपयोग करने का पूरा का पूरा आपको अवसर मिलता है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर आपका दीर्घ का पहला प्रश्न आपका समाप्त हो गया है। अब हम आते हैं दूसरे दीर्घ पे, ठीक है। दूसरे दीर्घ के बाद तीसरा दीर्घ है और तीन दीर्घ के बाद आपका समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो प्यारे बच्चों दूसरा आपका दीर्घ है मानव विकास अवधारणा के अंतर्गत समता और सतत पोषणीयता से आप क्या समझते हैं। यहाँ पर डैश आ गया, डैश नहीं होगा। सतत पोषणीयता से आप क्या समझते हैं, ठीक है। प्रश्न फिर से आप सुन लीजिए।
मानव विकास अवधारणा के अंतर्गत समता और सतत पोषणीयता से आप क्या समझते हैं? तो उत्तर प्यारे बच्चों आपको कुछ इस प्रकार से आपको लिखना है। अब समता का मतलब सिंपल सी बात है कि समानता लाना, सतत पोषणीयता का मतलब इस प्रकार से वस्तुओं का प्रयोग करना है जिससे हमारे आने वाले पीढ़ी भी उसका प्रयोग कर सके, उस साधन का प्रयोग कर सके, जैसे पेट्रोल हो गया, कोयला हो गया, ठीक है। तो उत्तर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है, समता का अर्थ है सबके लिए समान अवसर प्रदान करना। समान अवसर सबके लिए बिना लिंग भेद, यानी लड़का लड़की, लिंग भेद का मतलब होता है लड़का लड़की, लड़का लड़की में कोई फर्क नहीं होना चाहिए। पहले के समय में लड़का लड़की में खूब ना फर्क होता था, होता था कि नहीं होता था? आज भी देखिएगा कि घर में यदि भाई है, बहन है, पैसा का दिक्कत है, अब माँ का शौक होगा कि पटना में पढ़ाना है तो सबसे पहले बेटे लोग को भेजेगा। सच बात है कि नहीं सच बात है? सच बात है तो कमेंट करके लिखिए, ठीक है। उसके बाद रंग में, रंग में समानता, गोरा काला से भेदभाव नहीं करना है, जाति में समानता, धर्म में आदि का ध्यान रखते हुए मिलने चाहिए, ठीक है। फिर से हम पढ़ते हैं, समानता का अर्थ है सबके लिए समान अवसर प्राप्त करना, समान अवसर सबके लिए बिना लिंग भेद के, बिना रंग भेद के, जाति भेद के, धर्म भेद के ध्यान रखते हुए सबके लिए मिलना चाहिए। यानी कोई भी अवसर होगा तो सबके लिए, कोई लड़का लड़की रुकावट होना नहीं चाहिए, रंग नहीं रुकावट होना चाहिए, धर्म नहीं होना चाहिए, जाति नहीं होना चाहिए, ठीक है। प्रायः सभी वर्ग प्रसन्न नहीं होते, यानी जो वर्ग होता है सभी वर्ग प्रायः प्रसन्न नहीं होते, ठीक है। उदाहरण के लिए किसी देश के कौन से वर्ग के लोग विद्यालय छोड़ देते हैं? यह महिलाओं तथा आर्थिक रूप से पिछले वर्ग में अधिक होता है। अब यह जो होता है यह खास करके महिलाओं और पिछड़े यानी आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग में अधिक होता है। अब देखिएगा कि जो आर्थिक रूप से पिछड़ा हुआ है, जैसे गरीब कोई हो गया, वो पढ़ना लिखना छोड़ देता है, महिलाओं को भी पढ़ना लिखना छुड़ा देता है, ठीक है। इससे यह प्रदर्शित होता है कि इन लोगों में ज्ञान कम है, ठीक है। पैराग्राफ चेंज करके लिखिएगा, ये तो समानता का मतलब हो गया, समानता के बारे में डील किया। अब होगा सतत पोषणीयता का। पैराग्राफ चेंज करके आपको जवाब देना है। सतत पोषणीयता का अर्थ होता है कि अवसरों का लगातार उपलब्धता, सतत मानव विकास रखने के लिए प्रत्येक पीढ़ी को उन अवसरों को बनाए रखना चाहिए। सभी पर्यावरणीय, वित्तीय और मानव संसाधनों का उपयोग भविष्य को ध्यान में रखकर करना चाहिए। इन संसाधनों का दुरुपयोग भविष्य में आने वाले पीढ़ियों को कम अवसर प्रदान करेगा। कहने का मतलब है कि जो भी पर्यावरणीय चीज है जो सीमित मात्रा में, जैसे कोयला हो गया, पेट्रोल हो गया, ठीक है, यदि हम इसका प्रयोग, ठीक है, दुरुपयोग कर देते हैं, प्रयोग ना करके दुरुपयोग कर देते हैं, दुरुपयोग के कारण क्या होगा? दुरुपयोग के कारण जो है, मान के चलिए सारा का सारा कोयला पेट्रोल समाप्त हो जाएगा, तो आने वाला पीढ़ी को ये अवसर काफ़ी कम में आपको मिलेगा, ठीक है। तो इसलिए इसका प्रयोग सही रूप से आपको करना चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर प्यारे बच्चों आपका दूसरा दीर्घ प्रश्न उत्तर समाप्त होता है, इसलिए अब हम आते हैं तीसरे दीर्घ प्रश्न पे। तीसरा आपका दीर्घ प्रश्न है, मानव विकास सूचकांक की गणना में किन सूचकों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। मानव विकास सूचकांक की गणना में किन सूचकों का प्रयोग किया जाता है? तो प्यारे बच्चों उत्तर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है। मानव विकास सूचकांक की गणना में निम्नलिखित सूचकों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। सबसे पहला सूचक है जीवन अवधि, ठीक है, जीवन अवधि डैश देकर के लिखना है। स्कीम ऑफ जन्म के, स्कीम ऑफ जन्म के समय जीवन प्रत्याशा से की जाती है। इसका न्यूनतम मान 25 वर्ष से तथा अधिकतम मान 85 वर्ष लिया जाता है, ठीक है। दूसरा आपका पॉइंट है साक्षरता। इसे शैक्षणिक उपलब्धि के रूप में मापा जाता है, साक्षरता यानी शिक्षा के रूप में मापा जाता है। जैसे जैसे साक्षरता बढ़ती है, ठीक है, लगभग वैसे ही मानव जीवन का विकास होता है। 2001 में भारत की साक्षरता पर दो हज़ार इक्यावन के 18 प्रतिशत से बढ़कर पैंसठ प्रतिशत हो गई, ठीक है। इस तरह मानव विकास सूचकांक भी बढ़ा, बढ़ा नहीं बढ़ा, जो 2004 में जीरो दशमलव चार तीन से बढ़ करके जीरो दशमलव जीरो दशमलव पाँच नौ पाँच आपको हो गया, ठीक है, 2001 में। नेक्स्ट है प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद, डैश दे के लिखना है। आय की गणना सकल घरेलू उत्पाद के रूप में की जाती है। प्रति व्यक्ति आय का डॉलर में क्रय शक्ति क्षमता के रूप में बदल जाता है। यह न्यूनतम एक अमेरिकी डॉलर और अधिकतम चार हजार नहीं चालीस हजार अमेरिकी डॉलर के बीच निश्चित किया जाता है, ठीक है। मानव विकास सूचकांक ज्ञात करने के लिए सबसे पहले प्रत्येक सूचकांक का मान ज्ञात किया जाता है। तीनों सूचकों का मान ज्ञात करके इसका औसत मान ज्ञात किया जाता है। यह औसत मान मानव विकास का सूचकांक होता है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर आपका दीर्घ प्रश्न उत्तर समाप्त हो चुका है, इसलिए अब हम आते हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न पे। वस्तुनिष्ठ कम ही आपका प्रश्न है, ठीक है। पहला प्रश्न है मानव विकास की अवधारणा किस विद्वान की देन है? उत्तर हो जाएगा डॉक्टर महबूब उल हक।
कौन सा मानव विकास का सर्वोत्तम वर्णन करता है? आकार में स्थिरता, ठीक है। मानव विकास का मापन किस प्रकार किया जाता है? उत्तर हो जाएगा मानव विकास सूचकांक के द्वारा। नेक्स्ट है, मानव विकास का स्तंभ कौन सा है? इनमें से सभी, समता, उत्पादकता, सतत पोषणीयता। विश्व में सबसे अधिक, ठीक है, विश्व में सर्वाधिक मानव विकास सूचकांक रखने वाला देश, उत्तर हो जाएगा नॉर्वे, अभी भी बताया। कौन सा देश मानव विकास सूचकांक वाला है? उत्तर हो जाएगा नॉर्वे। ऑप्शन में रहेगा तो उत्तर में नॉर्वे हो जाएगा। कौन सा देश उच्च मानव विकास सूचकांक वाला है? तो उत्तर हो जाएगा नॉर्वे, ठीक है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर चौथा अध्याय भी आपको समाप्त होता है, ठीक है। प्यारे बच्चों देखिए, कुल मिलाकर के आपको भूगोल में 20 अध्याय, कितने अध्याय हैं? 20 अध्याय, ठीक है। मैं पांचवा अध्याय कराऊंगा। पांचवा अध्याय कराने के बाद मैं लगभग डेढ़ सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न का आप सभी को प्रैक्टिस कराऊंगा। कितना ऑब्जेक्टिव प्रश्न का? तो डेढ़ सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न का मैं आप सभी बच्चे को प्रैक्टिस में आपको करवाऊंगा, क्योंकि ऑब्जेक्टिव भी अति महत्वपूर्ण आपका हो जाता है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों आपका चौथा अध्याय समाप्त यहाँ पर होता है और मैं आशा करता हूँ कि सभी बच्चे फेयर कॉपी बनाएं, पीडीएफ फाइल से सभी बच्चे कॉपी में लिखें, याद करें, हमारे बताए गए M V V I, V V I प्रश्नों को याद कर लीजिए, अवश्य रूप से निष्ठापूर्वक आप लोग याद कर लीजिए। चूँकि आप ऑनलाइन वाले बच्चे हैं, याद नहीं करिएगा तो काम नहीं चलेगा, ठीक है। तो प्यारे बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। यदि आप हमारे पेड कोर्स को ज्वाइन नहीं किए हैं तो जल्दी से इस नंबर पे कॉल करें। हमारा नंबर है सत्तर एक सौ पचास पैंतालीस बावन, और कॉल करके हमारे पेड कोर्स को ज्वाइन कर लें। धन्यवाद।